हाई फ्रेंड्स आज हम बनाने वाले हैं कच्ची केरी की चटनी तो यहाँ पर दो बड़े साइज के केरी लिया है मैंने कच्चे आम यह थोड़े से जादा खटे होते हैं पीलर से या फिर चाकू से इसके उपर का छिलका निकाल देना है चलिए दोनों ही केरी का हमने चिलका निकाल दिया है और इसे बारिक टुकडो में यानि की बारिक पीसेस में कठ किया है यहाँ पर लिया है एक कप मुंग फली मुंग फली को अच्छे से भून कर उसके उपर का चिलका निकाल दिया है दस पंद्रा लेसन की कली लिया है आट दस यहाँ पर लिया है सोक, रेड चिली, एक चम जीरा हल्दी और नमक तो सबसे पहले यहाँ पर लिया है छोटा मिक्सी का जार चटनी बनाने का अब इसमें डालेंगे पीसे इसमें कट किया हुआ कच्ची केरी अब केरी के टुकडे डालने के बाद इसमें डालना है सोक रेडचीली इस रेडचीली को आधे गंटे तक पाने डालकर भिगाया है अब इसमें डालेंगे एक कप मुमफली अब इसमें डालेंगे एक चमच जीरा लेसन डालेंगे एक चोटी चमच डालेंगे यहाँ पर हल्दी एक चमच डालेंगे नमक और थोड़ा सा डालेंगे स्वादा नुसार नमक डालना है अब इसे अच्छी तरह से पीस लेना है यह देख सकते हो आप जादा मोटा भी नहीं और जादा बारिक भी नहीं किया है इस तरह से मिक्सिको रुक रुक के चला कर इस तरीके से पेस्ट बनानी है चटनी यह देखिए यह चटनी खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है आप इसे एक हफ़ते तक फ्रीज में रखे यूज कर सकते हो खा सकते हो बहुत ही टेस्टी बनती है आप चाहो तो इसे राई और करीपत्ता डाल कर तड़का भी लगा सकते हो लेकिन यकिन मानिये इस तरीके से आप इसे खा सकते हो रुटी के साथ चपाती के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है ऐसे भी और इसे बनना भी बहुत ही आसान है इस आसान से रेसिपी को आप ज़रूर ट्राइ करें और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करें शेर करें और चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिलकुल भी ना भूलिए मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ तब तक के ल के बाइ